अस्सालाम वालेकुम दोस्तों और क्या लठीक है देख लो भईया खजूर है जो कि साउदी में है खजूर का बगीचा मजरा मजरा भी बोलते हैं और बगीचा भी बोलते हैं तो ऐसे ख़जूर है इधर और आईए हम बताते हैं ख़जूर के कुछ फायदे ख़जूर तो सबको खाना चाहिए जबकि क्यूंकि ख़जूर में बहुत से इसे पोशिक तत्व है और विटामिन से हैं कि ख़जूर बहुत से अच्छा फैदा करता है आदमी को हर आदमी को फायदा करता है जो की तो आईए हम बताते हैं यह देख लो पले ख़जूर गया है तो आईए कम समय में थोड़ा अच्छा बताते हैं जो कि आप लोग को समझ में आये और वीडियो पूरा देखा करें तभी समझ में आएगा नहीं तो फिर तो भईया क्या समझ में आएगा थोड़ा देखके भगाओगे तो और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना सब्सक्राइब करना चलो दिखाते हैं इसमें से निकल क भी धेखें है खजूर होगा जरूर तू दोस्तों आईए दिखाते हैं खजूर जो की देखो इधर भी खजूर रखा एक बाल्टी थोड़ा गर्ता औरता लग गया है इधर देखो यह रखा है छे बोड़ी बचा हुआ है और सब ठंड में खिलाया गया है यह देखें ऐसे यह खोला में बोला दिखा दें आप लोग को खजूर भी यह देखो खजूर है तो यह देखो यह सब खजूरे रखा है तो यही है खजूर में पाए जाने वाले पोशक तत्वा जोगी आये बताएं हम भी थोड़ा बहुत जहां तक जनकारी हो तो यही है दोस्तों खजूर में पाए जाने वाले पोशक तत्वा से भरपूर है और हमारे सरीर में के लिए इतना लाभकारी है कि लिए जानने मान की जो कि आप लोग जानते होंगे और नहीं भी जानते होंगे तो अज जान लें इसमें क्या-क्या से है जैसे की composition और vitamins सब इसमें रहता है हजूर में magnesium पाए जाते हैं, zinc पाए जाते हैं, iron पाए जाते हैं, calcium पाए जाते हैं, potassium पाए जाते हैं आइसे आइसे अने कोछीज पाए जाते हैं जो कि हमारे सरीर में बहुत से फायदे मन्द होता है और फायदा करता है तो खजूर हर इंसान के लिए ज़्यादा नो मिल पाए तो कम से कम दो खजूर तो खाना ही चाहिए रोज और खास करके सर्दियों के मौसम में ज्यादा खाना चाहिए क्योंकि सर्दियों में खाने से बहुत से ऐसे फायदे मिलती हैं गर्मियों में तो थोड़ा कम खाना चाहिए लेकिन सर्दियों में ज्यादा तर खाना चाहिए और चलो आगे वीडियो फिर बनेगा इतना काफी है जो कि लंबा हो रहा है वीडियो तो यही है भीज्या और आगे हम बताते रहेंगे क्या क्या है खजूर के फायदे